जी हाँ दोस्तों, अगर आप बिना पैन कार्ड के इंडिया के सबसे बड़े बैंक में अपना जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में बिना PAN card zero balance account open करने की प्रक्रिया को लाइव प्रोसेस के माध्यम से समझाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको बैंक से जुड़ी हर फैसिलिटीज फ्री में देखने को मिल जाती है, जैसे कि debit card, internet banking, chequebook, passbook आदि। इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना जरूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के आज के इस खास वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चैनल का एनालिटिक्स है जो कि बता रहा है कि इस चैनल को सिर्फ दो परसेंट से कम ही लोग सब्सक्राइब करते हैं। बाकी 98% लोग वीडियो तो रेगुलर देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों, चैनल को अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप या कंप्यूटर में गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको जो है एस बी आई आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे ही आप एस बी आई सेलेक्ट करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है एस बी आई, तो आपके सामने एस बी आई की एक ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। सबसे पहली ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर आपको जो देखने को मिल रही है online S B I dot com, ये वाली वेबसाइट आपको इस पर जो है क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊपर आ जाना है और यहाँ पर आपको जो है स्मॉल एस बी का अकाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इस पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन देखने को मिले-, मिलेंगे। एक सबसे पहले आपको ऊपर वाले ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर यहाँ पर आपको जो है क्लिक करना है और यहाँ पर ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो तीन ऑप्शन आपको और देखने को मिलेंगे। तो आपको जो सबसे नीचे वाला, अ, अकाउंट है स्मॉल एस बी अकाउंट, इस पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो है सबसे नीचे आ जाना है। जैसे आप नीचे आओगे तो आपको जो है स्टार्ट नाउ वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने तीन और आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको जो है सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है, इस पर यहाँ पर आपको जो है क्लिक कर देना है, fill the customer information form. इस पर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म जो है खुलकर आ जाएगा। इस फॉर्म को आपको जो है ध्यानपूर्वक आपको भरना है। तो कैसे भरना है वो आपको जो है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जो अपना यहाँ पर जिस भी, आ, जिसका आप अकाउंट ओपन कर रहे हैं उसका यहाँ पर आपको नाम डाल लेना, डाल लेना है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले फर्स्ट नेम आपको डालना है, मिडिल नेम डालना है और यहाँ पर आपको लास्ट नेम डालना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं उसके फादर का नाम या उसके हस्बैंड का नाम या अदर गार्जियन है उसका यहाँ पर आप नाम डाल सकते हैं। अगर हस्बैंड और फादर नहीं है तो अदर जो भी उनको पाल रहे हैं उनका यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और मिडल नेम यहाँ पर आपको डाल देना है।
ये डालने के बाद आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको जो है एड्रेस के बारे में पूछा गया है, तो आपको यहाँ पर एड्रेस डाल देना है। एड्रेस में यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले अपना कहाँ पर रहते हैं वो यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आप जो है नेम ऑफ द हाउस या हाउस नंबर आप यहाँ पर आप डाल सकते हैं। तो हाउस नंबर आप कौन सा भी अगर डाल सकते हैं, अगर आप यानी कि नगर पालिका वाले क्षेत्र में नहीं रहते हैं तो कौन सा भी हाउस नंबर डाल सकते हैं। उसके बाद लैंडमार्क डालना है, जो आपके घर के आसपास जो फेमस जगह है वो यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है कि आप कौन से ज़िले के अंदर रहते हैं। उसके बाद विलेज सिटी आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड डालना है। अगर यहाँ पर आपका विलेज सिटी नहीं आता है तो साइड में आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है स्टेट आपको सेलेक्ट कर देना है। स्टेट जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपका जो विलेज सिटी, आप जिस सिटी या विलेज में रहते हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे आपको पिन कोड नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना टेलीफोन नंबर डालना है। अगर यहाँ पर टेलीफोन नंबर नहीं है तो आप इसे जो है यहाँ पर खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद साइड में आप आओगे तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना ज़रूरी रहता है। उसके बाद ऊपर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको जो स्ट्रीट का नाम डालना है, कौन सी गली में रहते हैं या स्ट्रीट नंबर आप डाल सकते हैं। उसके बाद आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको ऑक्यूपेशन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले तो सब डिस्ट्रिक्ट डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आओगे तो आपको अपना जन्म डेट डालना पड़ेगा, आपकी जन्म तारीख, यहाँ पर आपका जन्म महीना और साल यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद साइड में आपको जो है आप मेल हैं या फीमेल वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर देना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप मेल हैं तो मेल सेलेक्ट करेंगे, फीमेल है तो फीमेल। आपको उसके नीचे आओगे तो ऑक्यूपेशन वाला आपको देखने को मिल जाएगा। तो ऑक्यूपेशन में आप जो भी काम करते हैं तो वो यहाँ पर आपको डाल देना है। अगर इसके अंदर आप जो काम करते हैं वो नहीं है तो अदर वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके और जो भी आप काम करते हैं वो यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी का सेलेक्ट कर देना है कि आप ओबीसी, एससी, एसटी जो भी हैं वो यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको जो है अपने पैन कार्ड की डिटेल डालनी है। अगर आपके पास पैन कार्ड नंबर है तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं, और अगर आपके पास पैन कार्ड नंबर नहीं है तो आप देख सकते हैं नीचे आपको जो है एक फॉर्म नंबर 60 और 61 देखने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो है डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। तो मैंने आपको टाइटल में बता दिया है कि बिना पैन कार्ड के खोलेंगे तो बिना पैन कार्ड वाला आपको यहाँ पर आपको जानकारी भर देनी है। कौन कौन सी जानकारी भरनी है तो आपको देख लीजिए। यहाँ पर सबसे पहले अपना नाम डालना है, उसके बाद आपको जो है एड्रेस डालना है, किसका आप डिक्लेरेशन कर रहे हैं उसका एड्रेस डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सावधानी पूर्वक सिंगल लिखना है। यहाँ पर आपको account opening of single account लिख लेना है और यहाँ पर आपको लिख लेना है अकाउंट ओपनिंग, ठीक है, या ए ओ लिख सकते हैं। अमाउंट ऑफ ट्रांजैक्शन में आप जो है हज़ार या दस हज़ार रुपये आप इसके अंदर लिख सकते हैं। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि आप जो है कर देते हैं या नहीं देते हैं तो नो पर क्लिक करेंगे। इनकम पर एनम आप साल के अंदर कितना कमाते हैं वो यहाँ पर आपको लिख देनी है। एंड यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखनी है। ईमेल आईडी यहाँ पर आपको डाल देनी है।
उसके बाद नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट के लिए पूछा जाएगा, तो आप येस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप येस पर क्लिक करेंगे तो आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको केवाईसी के लिए कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको जो है डालना पड़ता है, उसकी डिटेल्स जैसे इलेक्शन आईडी कार्ड या आप जो है ड्राइविंग लाइसेंस का डाल सकते हैं, सेम एड्रेस वाला, पेंशन पेमेंट ऑर्डर डाल सकते हैं, नरेगा का या पासपोर्ट का डाल सकते हैं, नरेगा जॉब कार्ड का यहाँ पर डिटेल्स डाल सकते हैं, आधार कार्ड डाल सकते हैं, या आप पोस्ट ऑफिस के द्वारा जो आइडेंटिटी कार्ड इश्यू किया जाता है वो डाल सकते हैं, या आप जो है पब्लिक अथॉरिटी द्वारा जो आइडेंटिटी कार्ड इश्यू किया जाता है उसकी डिटेल्स यहाँ पर डाल सकते हैं, इश्यू नंबर, डेट वगैरह डालकर आपको ये क्लियर कर देना। उसके बाद यहाँ पर आप जो है आधार नंबर डाल सकते हैं, इफ़ एप्लीकेबल अगर आपके पास है तो आधार नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है, अगर नहीं है तो यहाँ पर आप जो है खाली छोड़ सकते हैं क्योंकि इस पर जो स्टार वाले ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद सिंपल सा यहाँ पर जो है प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने दो तीन बार ओके पर आपको जो है क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको नीचे यहाँ पर जो है S C R N number देखने को मिल जाएगा, स्मॉल कस्टमर रेफरेंस नंबर ये आपको देखने को मिल जाएगा। ये आपके जो है 30 दिन के लिए वैलिड है। अगर आप 30 दिन के अंदर इस अकाउंट को ओपन नहीं करवाते हैं तो ये वापस से आपको जो है अपनी जो डिटेल्स यहाँ पर सबमिट करनी पड़ेगी। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका अकाउंट है वो 30 दिन के अंदर ओपन होना चाहिए। सेव एंड प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो नीचे आप आओगे, आपको यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप किसी अदर यानी कि अदर एप्लीकेंट इसके अंदर ऐड करना चाहते हैं तो येस पर क्लिक करेंगे, अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो नो पर क्लिक करेंगे। फिलहाल हम केस में इसमें अंदर कोई भी एप्लीकेंट यूज़ नहीं करना चाहेंगे तो प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने जो आपने S C R N number आपको पीछे मिले मिले थे वो यहाँ पर आपको डाल देने हैं। उसके बाद आपको अपने मोबाइल नंबर आपको जो है सेकंड बॉक्स में डालने हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है जिसका भी अकाउंट आप ओपन कर रहे हैं। और नीचे आप देख सकते हैं अगर आप दूसरा एप्लीकेंट इसके अंदर ऐड करते हैं तो उसका भी नाम आपको डालना है, S C R N number डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और सबसे नीचे यहाँ पर आपको जो है नाम डाल देना है। अब यहाँ पर आपको जो है अपने ब्रांच के कोड नंबर आपको डालने पड़ेंगे। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको ब्रांच कोड नंबर कैसे मिलेंगे। आपको अपने गूगल में जाना है और गूगल में जाकर आप जहाँ भी रहते हैं उस डिस्ट्रिक्ट का नाम आपको लिखना है और साथ में आपको लिखना है S B I branch code. आपका जो भी ये डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखोगे तो आपके जो एस बी आई के जो भी बैंक है आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर उसका ब्रांच कोड आपके आ जाएंगे। तो नज़दीकी ब्रांच कोड यहाँ पर आपको जो है जो भी ब्रांच कोड है वो यहाँ पर आपको डाल देने हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने नज़दीकी अपने ब्रांच कोड वो डाल दिए हैं। उसके बाद गेट ब्रांच नेम पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो नज़दीकी ब्रांच नेम है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आएंगे तो एडिशनल डिटेल्स के अंदर आपको कुछ ऐड करना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मोड ऑफ ऑपरेशन में आपको जो है सेल्फ, अगर आप खुद का अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो आपको सेल्फ करना है।
उसके बाद यहाँ पर आपको जो है ई स्टेटमेंट अकाउंट ऑफ आप जो है किस और क्या क्या इसके अंदर जो है ऐड करना चाहते हैं वो यहाँ पर जो है येस पर क्लिक करेंगे। जैसे मोबाइल बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड अगर लेना चाहते हैं तो येस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पर करेंगे। रिक्वेस्ट ऑफ एटीएम तो येस पर क्लिक करेंगे। अदर्स में आप कुछ ऐड करना चाहते हैं तो येस पर क्लिक करेंगे। बाकी आप इधर आएंगे तो आपको चेकबुक वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इंटरनेट बैंकिंग है और एसएमएस अलर्ट है। तो ये सारे आपको जो है जो भी आप इसके अंदर जो यूज करना चाहते हैं या इसको करवाना चाहते हैं तो उसको यहाँ पर यस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद additional information of cross selling में यहाँ पर आपको जो है सारों में लगभग आपको जो है नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्योंकि लोन वगैरह इसके अंदर आपको कुछ लेना नहीं है। अगर आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जो है यस पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आप नीचे आओगे तो नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको सामने दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आप नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो ये पहले वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप करना चाहते हैं तो दूसरा वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप जैसे नीचे आओगे तो नॉमिनी का यहाँ पर आपको जो है डिक्लेरेशन फॉर्म वन होता है वो यहाँ पर आपको भरना पड़ता है। जैसे नॉमिनी का नाम वगैरह क्या है, नॉमिनी का आपके साथ क्या रिलेशनशिप है, नॉमिनी के दूसरे बैंक के डिटेल्स यहाँ पर आपको डालनी पड़ेगी। और जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ता है, एड्रेस, पिन कोड, नॉमिनी का आपके साथ क्या रिलेशनशिप है, वो सारा डालने के बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो है एस ए आर एन यहाँ पर आपको देखने को नंबर मिल जाएंगे, स्मॉल अकाउंट रेफरेंस नंबर। पहले आपको S C R N number और अब आपको जो है S C R N number आपको देखने को मिले हैं। तो आपको सिंपल सा यहाँ पर जो है सेव एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर जो है अकाउंट ओपनिंग फॉर्म वो, वो सबमिट सक्सेसफुली हो चुका है। आपको यहाँ पर S C R N number और S C R N number यहाँ पर आपका मिल चुका है। तो अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। आप अगर जो है तीस दिन के अंदर यानी कि जल्दी जल्दी अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपने जो ये फॉर्म भरा है इस फॉर्म की आपको जो है पीडीएफ डाउनलोड कर लेनी है। पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर लेनी है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप बैक में आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है स्टार्ट नाउ वाले ऑप्शन है, इस पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप जो है सबसे पहले नीचे आएंगे। नीचे आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रिंट अकाउंट ओपनिंग फॉर्म, ये आपका ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वापस आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना S C R N number जो आपको मिला था वो यहाँ पर आपको डालना है। ऊपर यहाँ पर आपका जो इमेज के अंदर डाला हुआ है वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। उसके बाद S C R N number डालना है। फिर आपने जो अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर दी थी वो यहाँ पर आपको डाल देनी है। तो यहाँ पर आपका प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। इसको जो प्रिंट करवा कर नज़दीकी ब्रांच में भेज देना है या आप खुद जाकर उस वहाँ पर जाकर जो अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। अगर आप खुद नहीं जाता है जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो है तीस दिन के लिए वेट करना पड़ेगा और कोई गारंटी नहीं है कि आपका यहाँ पर तीस दिन के अंदर अकाउंट ओपन होगा या नहीं होगा। लेकिन अगर आप जो है नज़दीकी ब्रांच में जाकर ये फॉर्म सबमिट कर लेते हैं तो आपका जो विद इन एक दिन के अंदर जो अकाउंट ओपनिंग हो जाता है। आपको साथ में अपने आधार कार्ड नंबर ले जाने हैं, ये आपको ध्यान रखना है विशेष करके।
तो इस प्रकार जो आप जो है एसबीआई के अंदर बिना बिना पैन कार्ड के जो है ऑनलाइन एक जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।